एक ठो कहानी सुनाए दोस्तों। गाइस जैसे कि आपको पता होगा कि आज दो बड़ी मूवी बॉक्स ऑफिस में एक साथ दस्तक दी। पहला रिव्यू आप तक पहुंच चुका है कि पोन्नियिन सेल्वन आखिर कैसी है। हमने अपना रिव्यू बताया, हालांकि मैंने हाफ ही बताया, लेकिन दोस्तों पूरा देखने के बाद भी मुझे कुछ खासा लगा नहीं है। हालांकि काफ़ी सारे लोग कमेंट में गाली देंगे, लेकिन दोस्तों देखो मेरा काम है मूवी जैसी है वैसी बताना। तो पब्लिक का रिव्यू भी हमने आप तक साझा किया, तो कहीं ना कहीं पोन्नियिन सेल्वन डिसअपॉइंट करती है। हालांकि तमिलियंस को, यानी कि तमिल जो लोग हैं वहाँ के तमिलनाडु की तरफ, उन लोगों को ये मूवी बहुत अच्छी लगेगी क्योंकि वो जो नॉवल बनी है उनको वो जानते हैं, उनकी हिस्ट्री काफ़ी मतलब परिचित है वो लोग। लेकिन यहाँ हिंदी की तरफ गाइज हो सकता है, मैं ये कंफर्म नहीं कह रहा भाई, हो सकता है कि ना चले। अभी दोस्तों यहाँ पे हमारी दूसरी मूवी है Vikram Vedha, जो मैं आ, नहीं देखने गया। मैंने सोचा कि पहले ओरिजिनल मूवी को देखते हैं, फिर देखते हैं Vikram Vedha. देखो भाई, बी ऑनेस्ट गाइज, ये जो मूवी है ये रीमेक के बावजूद भी मुझे काफ़ी अच्छी लगी। जी गाइज, इस मूवी को मैं ऑलरेडी देख चुका हूँ तीन साल पहले, 2017 में आई थी Vikram Vedha नाम से ही, जिसमें आर माधवन एज आ विक्रम के किरदार में थे, इसमें जो सैफ अली खान है, और वेधा के किरदार में विजय सेतुपति, जिन्होंने दोस्तों ज़बरदस्त तरीके का काम किया था। अगर लिटरली गाइस, अगर वेधा को किसी ने एक्टिंग के मामले में टक्कर दिया, यानी कि विजय सेतुपति को, तो भाई साहब ऋतिक ने, क्योंकि यहाँ पे ऋतिक ने फाड़ डाला। जी गाइस, ऋतिक की एक्टिंग आउटस्टैंडिंग है, पूरा विस्तार से रिव्यू देंगे। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट कि हमें सपोर्ट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो करते हैं अपने इस रिव्यू को शुरू, let's start. दोस्तों मेरा ये जो रिव्यू होगा ये तीन लोगों के लिए होगा। पहला ऋतिक के फैंस के लिए, दूसरा जिन्होंने 2017 में आई Vikram Vedha नहीं देखी, और तीसरा जिन्होंने देख ली है। तो भाई देखो भाई, ऋतिक के फैंस तो देखेंगे ही, कितना भी मना कर लो वो तो जाके देखेंगे ही इस इस मूवी को। तो ये तो कट गए, दो लोग बच गए जिन्होंने दोस्तों Vikram Vedha देख ली है। दोस्तों जब मैंने ओरिजिनल मूवी देखी थी और उनकी एक्टिंग देखी थी विजय सेतुपति की, मुझे नहीं लगा था कि भाई ऋतिक इस तरीके की एक्टिंग कर सकेंगे, लेकिन लिटरली गाइज ऋतिक ने फाड़ डाला, चीर डाला, ज़बरदस्त तरीके की एक्टिंग की है। और भाई साहब जिम्मेदारी से गाइज यहाँ पे बैठ के एक बात कहूँगा, सुपर थर्टी, वार या फिर उनकी और भी गाइज आप वर्सेटाइली एक्टिंग वाली मूवी देख निकाल लो, इसमें उनकी एक्टिंग लाजवाब है। लिटरली गाइस आउटस्टैंडिंग एक्टिंग कहूँगा उनकी। सिर्फ आप लोग स्क्रीन प्रेजेंस से ही खुश हो जाओगे, रीमेक है नहीं वो भूल जाओगे। अभी देखो भाई यहाँ पे प्रॉब्लम भी है गाइस कुछ, जिन्होंने मूवी देख ली है Vikram Vedha, आपको पता होगा कि लास्ट में एक सस्पेंस है जो अगर खुल जाएगा तो <laughs> मामला गड़बड़ हो जाएगा। तो भाई जिन्होंने मूवी देखी है वो एंजॉय कर सकते हैं ऋतिक के एक्टिंग का गाइज वो लोग आनंद ले सकते हैं या फिर बीजीएम के गाइज वो मज़े ले सकते हैं। और मतलब ट्विस्ट ऑन टर्न्स भी काफ़ी अच्छे हैं। हिंदी वाले वर्जन में इसको काफ़ी अच्छा अडेप्ट किया गया है, लेकिन बहुत अच्छा गाइज मैं यहाँ उन लोगों के लिए नहीं कहूँगा जिन्होंने ऑलरेडी देख रखा है। हाँ, जिन्होंने नहीं देखा उनके लिए ये ज़रूरी एक मास्टरपीस है, एक ज़बरदस्त तरीके का एक्सपीरियंस होगा। तो इस मूवी को आप लोग ज़रूर देख सकते हो जिन्होंने नहीं देखा। और ऋतिक रोशन की एक्टिंग, इवन सैफ ने भी दोस्तों अपना हंड्रेड परसेंट दिया है, बहुत अच्छा काम किया है। इसके अलावा दोस्तों और भी कास्ट हैं इसमें, जैसे कि शारिब हाशमी, उनका किरदार काफ़ी अच्छा है, या फिर राधिका आप्टे, वो तो एक बेहतरीन कलाकार हैं ही, तो बहुत अच्छा काम किया है यहाँ पे। जिस तरीके से ओरिजिनल को ओरिजिनल बनाया गया था वैसा ही यहाँ पे बनाया है पुष्कर गायत्री ने, क्योंकि कई बार गाइस ऐसा होता है कि आ, सेम डायरेक्टर भी होते हैं, जैसे कि जर्सी मूवी आई थी, सेम डायरेक्टर भी थे, लेकिन फिर भी दोस्तों बातचीत नहीं आ पाई, या फिर हिट मूवी। लेकिन यहाँ पे कह सकते हैं कि भाई ओरिजिनल वाले को टक्कर दिया है, एक बार फिर से ज़बरदस्त तरीके की मूवी बनाई है पुष्कर गायत्री ने। क्योंकि देखो भाई ज़रूरी गाइज पुष्कर गायत्री ने ओरिजिनल बनाई हो, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि बंदा खुद की कॉपी नहीं कर पाता, लेकिन यहाँ पे बहुत अच्छा काम किया गया, अच्छा एडेप्शन यहाँ पे लिया गया है। बीजीएम दोस्तों इस मूवी की जान है, आउटस्टैंडिंग बीजीएम है, ज़बरदस्त तरीके का बीजीएम है, और ट्विस्ट ऑन टर्न्स गाइज बहुत ज़बरदस्त है। क्लाइमैक्स के सीन होश उड़ा देते हैं। वही दोस्तों मैं यहाँ पे स्टोरी के बारे में आपको बताना चाहता हूँ। देखो भाई स्टोरी शुरुआत में काफ़ी सिंपल लगती है, लेकिन लास्ट तक जाते जाते दोस्तों आ, होश उड़ाने वाली है, और ज़बरदस्त तरीके के गाइज यहाँ पे जो ट्विस्ट मिलते हैं वो ज़बरदस्त अच्छे लगते हैं, मतलब काफ़ी बढ़िया लगते हैं। देखो भाई यहाँ पे सीधे तौर पे अपने जो सैफ अली खान हैं वो इनकाउंटर स्पेशलिस्ट हैं, पुलिस ऑफिसर हैं, और अपने ऋतिक रोशन है भाई साहब एक गैंगस्टर जो अचानक ही सरेंडर कर देते हैं और एक ठो कहानी सुनाए सर जी, इस तरीके से गाइज वो अपनी कहानी सुनाते हैं, मतलब मज़ा आता है। देखो भाई मूवी मैं देख ली है, लेकिन फिर भी मतलब देखी हुई है साउथ वाली, लेकिन फिर भी ये कुर्सी में बिठाए रखती है। तो किसी भी मूवी के लिए दोस्तों यही इंपॉर्टेंट होता है कि वो दर्शकों को बोर ना करे। रीमेक के बावजूद भी ये बोर नहीं करती, मैं इसको एक बड़ी बात कहूँगा। वहीं दोस्तों मैं इसको रेटिंग देना चाहता हूँ पाँच में से साढ़े तीन स्टार। अगर ये ओरिजिनल होती तो दोस्तों मैं बिल्कुल ही गाइस कंजूसी नहीं दिखाता, साढ़े चार दे देता स्टार, जी हाँ जिम्मेदारी से। लेकिन यहाँ पे एक स्टार कटेंगे। और बॉलीवुड को दोस्तों अब थोड़ा मतलब रीमेक से हटके मूवी बनानी होगी और साउथ की तरह कहानी लानी होगी। हालांकि दोस्तों आज सुबह जो मैंने पोन्नियिन सेल्वन देखा वो कुछ उतना खास नहीं लगा। हालांकि दोस्तों मेहनत मणिरत्नम साहब ने की है तो उनकी इज्जत है। अब ऐसा ना हो कि चुप मूवी में जिस तरीके से एक सीरियल किलर आके मार देता है, मुझे भी ना कुछ यहाँ पे हो जाए, तो इसीलिए हमने अपना जो रिव्यू दिया है पोन्नियिन सेल्वन का, वो कह सकते हैं कि एक रिस्पेक्ट के दायरे में दिया है। ये नहीं कि भाई कुछ भी बोल दो जिस तरीके से के आर के बोलता है। तो पोन्नियिन सेल्वन का दोस्तों जो बैकग्राउंड है, जो आ, आ, कह सकते हैं कि भाई बीजीएम है या फिर जो लोकेशन है, वो काफ़ी प्यारा लगता है। लेकिन स्टोरी या फिर उसमें जो राजनीति दिखाई गई है वो काफ़ी जटिल है और भाषा दोस्तों हिंदी डब में बहुत ज़्यादा जटिल है।
तो इस वजह से गाइस शायद मुझे अच्छा ना लगा हो। बाकी आपका क्या कहना है पोन्नियिन सेल्वन और आपने Vikram Vedha देखी है, कमेंट में बताओ। साढ़े तीन स्टार गाइज मैंने दिए हैं Vikram Vedha को, और पोन्नियिन सेल्वन को दोस्तों मैंने ढाई स्टार दिए हैं। आप अपने रेटिंग को कमेंट में बताओ। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।